आज यह पूरे देश भरसे में ही रहेगा काफी जगे और यह डियम के यहां पर है ग्यापन देंगे और जो हमारे MSP गारंटी कानून का जो सवाल है उस पर बाच्चीत करेंगे कि इस्टेट की जो समश्चा होगी वह भी अपने ग्यापन में लोग देंगे और एक भार्ष सरकार को तो अब अपना वह लिखेंगे डियम के माध्यम से वह हर स्टेट के मुख्यमंत्री को और भारत सरकार का ग्यापन राश्पति को जाएगा कि यह करीब ग्यारा बारा बज़े से सुर्व होकर यह दो तीन बज़े तक यह प्रोग्राम चलेंगे क्या क्यों मुख्यमंगे रहेंगे तो एक बड़ा इसू है स्वामिनाथन कमेटी की रिपोर्ट है कि सबसे बड़ा सवाल है कि मेश्पी पर गारंटी नहीं मिलती तो पूरे देश के किसान को नुक्सान होगा कि उसके कानून बन जा है जो सरकार को खरीद कर नहीं सरकार खरीद कर लेकिन व्यापारी प्लेयर जो आ रहा है प्राइवेट प्लेयर वह सस्ते में खरीद ना करें कि इसके लिए बड़े आंदोलन देश भर में चल रहे हैं और यह मुवमेंट और आगे बढ़ेगा कि अधियर में वारता का दोर चला वो फैलिर हो गया है तो सरकार नहीं मान रही तो फैली होगा सरकार अगर नहीं माननेंगी तो फैलोगा तो कि यूपी से किसा अभी उसका प्लान बढ़ाएंगे कल एसकेम की मिटिंग दिल्ली उसमें चंडिगड में हैं उसमें तेह करांगे आगे की रणीती कैसे इस आंदोलन को आगे और बढ़ाना है कल एसकेम के सब ही लोग उसमें आएगे तो क्या पंजाब के लिए किसान नडाई लड़ देव अखेले पंजाब के नहीं है उनका इसु पूरा देश वरका है अब कर दो कल चंडिगड का प्रोग्राम बनाएंगे उसमें कुन-कुन लोग रहेंगे अभी आज यह मिटिंग हो जाएगी तो कनफर्म हो जाएगा एसकेम की कल मिटिंग है चंडिगड में एक दिन की और एसकेम तह करेगा कि हम को आगे कैसे काम करना है कैसे आंदोल नकरने क्या बड़ा मुमेंट करना कि मॉटी बढ़ी एह बाठाख रही है वह बहुत दिन बाद में यह बेठाख हो रही है कि पंजाब की बहुत जत्यबंदी है तो ऐसकेम तो फिजिकल लोप से सभी जत्यबंदी के लोग उसमाएंगे यह पीशे भी लेगे उसके देश भर से लोग उसमाएंगे वहां बैठके एक दिन की बिटिंग होगी और आगे की रन देती वहां पर बढ़ाएंगे